नमस्कार, गुरु मंत्र शो में आपका स्वागत है। मैं हूं सरगम पंत और आज हमारे साथ हैं देश के सबसे बड़े गुरु astro scientist G D Vashisht ji. आपका बहुत बहुत स्वागत है गुरु जी।
खुश दाता सदा सुखी रखे माता।
अगर आप खिलाड़ी हैं तो हड्डियों से जुड़ी कोई ना कोई परेशानी से जरूर जूझ रहे होंगे, खासकर हड्डियों के खिसकने की समस्या से। खिलाड़ियों के लिए ये आम बात है, लेकिन हड्डियों के खिसकने की एक और गंभीर समस्या है स्लिप डिस्क, जिसमें न सिर्फ असहनीय दर्द होता है बल्कि शरीर का कुछ हिस्सा काम करना भी बंद कर देता है। ज्यादातर मामलों में स्लिप डिस्क की पहचान बहुत देर से हो पाती है। स्लिप डिस्क में रीढ़ की हड्डी अपनी जगह से खिसक जाती है और नसों के दबने से शरीर का कोई अंग दर्द करने लगता है। आज हम इसी विषय पर बात करेंगे। राशियों के अनुसार आपके दिन का हाल तो होगा ही, और कौन से विषय होंगे ये भी जान लेते हैं। कुंडली में स्लिप डिस्क के लक्षण पहचानेंगे। हड्डियों के खिसकने से ग्रहों की चाल का संबंध जानिए। खिलाड़ियों की मोच का ग्रहों से कनेक्शन समझेंगे। राशियों के अनुसार आपके दिन का हाल होगा। शो की शुरुआत करने से पहले आपको याद दिला दूं, फेसबुक पर गुरु मंत्र पेज को जरूर लाइक कीजिए और गुरुदेव से सीधा अपना सवाल कीजिए। आपके सवालों का जवाब आपको जरूर मिलेगा। साथ ही टीवी स्क्रीन पर जो ईमेल आईडी फ्लैश हो रही है उस पर मेल कीजिए, आपको इस शो पर कॉलर बनने का मौका मिलेगा। और अगर आप गुरुदेव से संपर्क करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे नंबर पर फोन कीजिए। आपके पास पैसे नहीं है और आप अपने बारे में जानना चाहते हैं तो गुरुदेव के संस्थान में जाकर निःशुल्क अपना भविष्य जान सकते हैं। इससे ज्यादा तरीके आपको और कहां मिलेंगे। गुरुदेव, पहला कॉलर है, इससे पहले जानना चाहेंगे मेष, वृषभ और मिथुन राशि वालों का आज का दिन कैसा जाने वाला है?
सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों की। मेष राशि वालों का दिन आज उत्तम रहेगा। कामकाज में जोश और चुस्ती फुर्ती देखने को मिलेगी। परिवार के लोगों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। मित्र तथा भाई बंधुओं के साथ घूमने का प्लान भी बन सकता है। वृषभ राशि। वृषभ राशि वालों के लिए आज का दिन ज्यादा उत्तम नहीं है। शरीर में आलस्य की प्रधानता रहेगी। किसी से बेवजह का विवाद परेशानी का कारण बन सकता है और गृह सुख में भी कमी के हालात देखने को मिलेंगे।
मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों का मिला जुला सा दिन है। जो पढ़ने लिखने वाले बच्चे हैं, शिक्षा प्रतियोगिता के क्षेत्र में सफलता अर्जित करेंगे। यात्राएं भी हो सकती हैं, परंतु परिवार में किसी को स्वास्थ्य से संबंधित दिक्कतें आने की संभावना है।
गुरुदेव, स्लिप डिस्क आजकल इतना ज्यादा कॉमन होता जा रहा है, हर दूसरे व्यक्ति को आजकल स्लिप डिस्क की बीमारी है, उम्र जो भी हो, कोई बच्चा हो, बुजुर्ग हो, महिला हो, और अभी तक मेडिकल साइंस में इसका कोई उपाय भी नहीं है। तो क्या कुंडली को देख के बताया जा सकता है कि इसके क्या लक्षण हैं?
बेटा, जन्म कुंडली के अंदर केतु की अवस्था तय करती है कि किसको स्लिप डिस्क होगा और किसको नहीं होगा। अब सगम ये तो सब जानते हैं कि प्लेनेट तो सही मायने में साथ ही हैं और बोलते हम नौ हैं, लेकिन ये दो प्लेनेट कहां से आ जाते हैं, ये इसका सिस्टम मैं आज आप सबको समझाता हूं रजनी। ये जो बाकी के सातों ग्रह हैं, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, ये जो सातों प्लेनेट है, ये जन्म कुंडली के अंदर जिस आधार पर बैठते हैं, जहां जहां पर बैठते हैं, और इन सबके मिश्रण से जो एक एनर्जी निकलती है, एक सोच बनती है जो, उसे बोलते हैं हम राहु। और राहु वो है जो विचार के रूप में एकदम कौंध के आता है, लेकिन उस विचार को नेगेटिव और पॉजिटिव करने वाला जो एक ताकत आती है उसे हम केतु बोलते हैं। और यही केतु सही मायने में तय करता है कि कौन कितना जीवन में तरक्की करेगा, किसकी हड्डियां वाकई में जानदार रहेंगी और किसकी बैकबोन पूरी स्ट्रांग होगी और उसकी कमर में पूरा दम होगा। ये सब कुछ केतु ही तय करता है। और केतु ही तय करता है कि अपनी औलाद कितनी होगी और हमारा अपने ही घर के अंदर सुख शांति वाला वातावरण कितना रहेगा या खराब कितना रहेगा। तो इसीलिए केतु तो एक बहुत बड़ी ताकत हो गई, क्योंकि हमारे जीवन को चलाने का पूरा आधार लगभग केतु होता है। जैसे एक इंसान वो अगर किसी की भी बात सुनकर के उसको बड़े धैर्य से रिएक्ट करते हुए उल्टा जो सामने से गलत किसी ने कुछ कह दिया है उसको भी जो समझाने का काम करता है उसको बोलते हैं शुभ केतु। लेकिन किसी की सही बात को भी गलत अंदाजा लगा करके एकदम से भड़कने वाला जो इंसान होता है उसे बोलते हैं अशुभ केतु। और ये अशुभ केतु जिनकी कुंडलियों में होता है, जिनको भी रोज टेंशन देने लेने की बीमारी एक तरह की पड़ जाती है और वो कुछ ना कुछ बस उन्होंने यही सोचता है, यहां अगर खड़े हैं और दूर अगर दो खड़े लोग आपस में बात कर रहे हैं तो उसको ये आभास होने लगता है कि ये मेरे ही बारे में बात कर रहे हैं। और बहुत सारे लोगों को तो ये भी प्रॉब्लम है कि वो जैसे ही उनके पास कोई आया और आकर के उसने जनरल वैसे ही हालचाल पूछ के हंसते हुए कोई बात कह के चला गया, तो वो उस बात को दो चार दिन पहले हुई बात के साथ जोड़ के कहता है कि मेरे को ये टॉन्ट मार के चला गया। ये चीज होती है। ये जो थॉट होता है ये खराब केतु के थॉट होते हैं, और यही खराब केतु ये स्लिप डिस्क देता है। और ये जिनको आदत होती है, यानी कि किसी की भी बात को गलत समझना, किसी भी बात को टेंशन जल्दी बना लेना और ये बना करके उस बात को बहुत लंबा खींचना, और या अपने ही घर के अंदर रहते हुए अपने भाइयों के बारे में गलत सोचना और परिवार के लिए ये सोचना कि ये सिर्फ अपना अपना सोचते हैं, मेरा नहीं सोचते, समझ गए, और इस बात को लेकर के नेगेटिव होते चले जाना, ये जो सोच विचार है यही सही मायने में स्लिप डिस्क को जन्म देता है। स्लिप डिस्क होता कैसे है? हमारी नसों की कमजोरी की वजह से। जब भी हमारी कमर के पास की नसें थोड़ी ढीली पड़ने लगती हैं तो हड्डियां खिसक जाती हैं, और हड्डी जब भी खिसकती है तो वो किसी ना किसी नस को, किसी ना किसी नस को वो दबाने का काम करती है। तो ये चीज पैदा क्यों होती है? ये केतु की खराबी के कारण। और इसका सबसे बड़ा जो इलाज है बेटा, वो यही इलाज है कि आपके दिमाग में नेगेटिव थॉट ना आए, आप सबकी बात को पॉजिटिवली लेकर के चले। अगर कोई नेगेटिव बात करता भी है तो उस वक्त में धैर्य से बिल्कुल रिएक्ट करना और बड़े प्यार से जवाब देना और किसी भी बात को लंबा लंबा नहीं खींचना। कई लोगों को तुमने देखा होगा बेटा घर में ही अपने ही, कि चाहे पति हो, पिता हो, पुत्र हो, मां हो, बाप हो, किसी की भी बात को लेकर के बस उनका एक ही काम होता है कि नहीं तुमने ये बोला कैसे, मैं तो गलत हूं ही नहीं। और जबकि उन्हें पता भी होता है अंदर से कि नहीं जो उसने किया है वो थोड़ा सा गलत था, लेकिन मानना नहीं है। ये केतु की खराबी होती है बेटा, और इसको ठीक करना बेहद जरूरी है। अगर ये ठीक ना किया जाए तो बेटा जिंदगी के अंदर वाकई में आधी से ज्यादा जिंदगी दर्द में गुजारनी पड़ती है। वो कमर के हिस्से के दर्द हो सकता है, वो रीढ़ की हड्डी का दर्द हो सकता है, वो पांव का दर्द हो सकता है, या ये घुटने से नीचे वाले पोर्शन का दर्द हो सकता है। इस दर्द के सहारे जिंदगी बितानी पड़ती है। नेगेटिव थॉट का देखो कहां पर जाकर के कितना बड़ा असर होता है।
गुरुदेव, अभी कुछ ही दिनों पहले मेरे साथ मैं ऑफिस जा रही थी, मेरा पैर मुड़ गया और मोच आ गई। और ये पहली बार नहीं हुआ, मेरे साथ कई बार हो चुका है और मैंने देखा है, मेरे दोस्तों के साथ भी हुआ है, मेरे परिवार वालों के साथ भी हुआ है कि हड्डियां भी बार बार डिसलोकेट हो जाती हैं, खिसक जाती हैं। तो ऐसे लोगों में मेरे मेरी कुंडली की भी अगर बात की जाए तो ऐसे क्या लक्षण होते हैं कि बार बार एक ही हमें समस्या का सामना करना पड़ रहा है?
जब भी जन्म कुंडली के अंदर केतु थोड़ा बहुत खराब होता है और जो कि इलाज के बिल्कुल काबिल होता है और बहुत आसानी से ठीक किया जाता है, तो सिर्फ पांव मुड़ता है।
और जब भी केतु का संबंध हमारे मंगल के साथ में हो जाता है तो उस वक्त में मोच बार बार आती है, ठीक है। लेकिन ये सब कुछ बहुत ही आराम से इसको ठीक किया जा सकता है। केतु का ज्यादा खराब होना ये भी इसी चीज के ऊपर डिपेंडेंट है कि किन दिनों के अंदर आप कितनी ज्यादा टेंशन लेते हैं। तो जिन दिनों के अंदर आपके घर के अंदर टेंशन के माहौल चलेंगे, जिन दिनों के अंदर खास तौर पे आप लोगों पे कर्जा चढ़ने वाले हालात बनेंगे, उन दिनों के अंदर खास तौर पे बच्चों के पांव मुड़ते हैं या बड़ों के पांव मुड़ते हैं। तो यानी कि एक यही मोच का इलाज करने के लिए अगर हम केतु का इलाज करते हैं तो घर के कर्जे का भी इलाज हो जाता है। तो जिनको भी मोच बार बार आती हो, समझ गए, और या रास्ते में चलते हुए अचानक ही थोड़ा सा पांव झटके के साथ मुड़ने से ही मोच आ जाती हो, बेटा इन लोगों के लिए उपाय लिखिए। इनके लिए सबसे उत्तम इलाज है कि हर रोज कुत्तों को कुछ ना कुछ खाने को दे, अगर हो सके तो दो तीन कुत्तों को खाने को दे और उनके पास में पांच सात दस मिनट बैठे। एक तो ये। दूसरा, काला सफेद कंबल लेकर के अपने सर से सात बार उतार के उसको मंदिर में देना है और ये सात बृहस्पतिवार तक कर दिया जाए। और हर रोज केसर का तिलक अपनी नाभि में, जुबान पे और माथे पर लगाए और बेमतलब की टेंशनें बिल्कुल ना बनाए। जितना हो सके अपने आप को पॉजिटिव रखने की कोशिश करें। केतु देव बिल्कुल पॉजिटिव होकर के घर के माहौल को भी, आपके शरीर को, पांव को, सबको बहुत उत्तम रखें।
गुरुदेव, आपसे बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे, पर उससे पहले कर्क, सिंह और कन्या राशि वालों का दिन आज का कैसा जाने वाला है ये बता दीजिए।
कर्क राशि। कर्क राशि वालों के लिए भी आज का दिन कुछ खास नहीं है। घर में तनावपूर्ण स्थिति देखने को मिल सकती है। परिवार के लोगों और परिचितों से किसी न किसी बात को लेकर मनमुटाव हो सकते हैं और किसी भी प्रकार का अगर आज निवेश करना हो तो अपने बड़ों से सलाह जरूर ले। सिंह राशि। सिंह राशि वालों के लिए दिन उत्तम है। आज कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। कार्यक्षेत्र में भी सफलता के संकेत मिल रहे हैं और मित्रों के साथ अच्छा समय व्यतीत होगा। मांगलिक कार्य में भी शामिल हो सकते हैं। कन्या राशि वालों का भी आज दिन उत्तम है। आज परिवार के साथ में भी अच्छा समय व्यतीत होगा और शरीर में भी फुर्तीलापन देखने को मिलेगा। मित्रों से अच्छा सहयोग प्राप्त होगा और कामकाज के हालात सामान्य बने रहेंगे।
गुरुजी, जो छोटे बच्चे होते हैं उनका शरीर बहुत ज्यादा नाजुक होता है क्योंकि पनप रहा होता है, और अक्सर ऐसा देखा जाता है कि छोटे से छोटे झटके से बच्चों की जो गर्दन की हड्डी होती है वो खिसक जाती है।
बिल्कुल बेटा, हम्म
तो क्या इसका संबंध भी कुंडली से होता है, और अगर ऐसा होता है तो उसके उपाय भी बता दीजिए।
बिल्कुल बेटा, ये तो होता ही है। इसके अंदर एक और चीज होती है कि जैसे बच्चे को प्यार से उठा करके कोई बाजू से पकड़ के उठाने लगा, उसकी बाजू उतर जाती है, किसी का कंधा उतर जाता है, तो ये चीज है।
जी
ये वाली जो कमजोरी है ये होती है शुक्र और बुध की कमजोरी।
और जिसकी भी जन्म कुंडली के अंदर सूर्य खराब हो तो समझ लो शुक्र बुध अपने आप ही खराब हो गए, ठीक है। और सूर्य को खराब करने वाले ग्रह कौन से हैं? जब जन्म कुंडली के पांचवें घर के अंदर शनि या राहु बैठे हुए हो और या फिर सूर्य के साथ मिलकर के पापी ग्रहों की पूरी दृष्टि पड़ रही हो या पापी ग्रहों के बीच में फंसा हुआ हो, तो ऐसे में इम्यूनिटी अपनी कमजोर होती है और जो हड्डियां होती है उनकी मजबूती में भी कमजोरी बनती है। बच्चा वैसे दिखने में भले लंबा चौड़ा हो, हर तरह से अच्छा लग रहा हो, लेकिन अंदर से ये कमजोरी के योग बनाता है। तो ऐसे में जब तक आप पापी ग्रहों का इलाज नहीं करते तब तक खराबी होगी। और एक बात और बता दूं बेटा, जिनके बच्चों को खास तौर पे जिनकी मान लो हड्डी टूट जाती है या उतर जाता है हाथ या इस तरह की प्रॉब्लम आती है, ये, ये कंधे की हड्डी उतर जाती है, कुछ भी हो, जिनको ये प्रॉब्लम होती है उनके यहां पर दवाइयों का दौर आम होता है, यानी कि दवाइयां उनके घर में आनी है। उनके घर में फालतू के खर्चे हमेशा ही लगे रहते हैं, भले ही जिम्मेवारियों के ऊपर फालतू के खर्चे वो जरूर लगते हैं, और समय समय पे इन लोगों को कर्ज भी लेना पड़ता है। तो ऐसे में अगर हम शनि राहु का इलाज करके चले और सूर्य को प्रबल करके चले तो बेटा हमारी इन सारी समस्याओं का इलाज अपने आप ही हो जाता है। तो उसको ठीक करने के लिए क्या करना है, हर शनिवार को एक नारियल पूजा वाला और थोड़े से साबुत बादाम लेके सरसों का तेल लगा करके वो राह चलते किसी गरीब को दान दे या उनको जल प्रवाह करे। एक तो उपाय ये। दूसरा, मूलिये हो, गाजर हो, शलगम हो, कुछ भी हो, लेकिन ये पत्तों सहित लेकर के रात्रि में बच्चे के सिरहाने रख करके सोए और सुबह उठ करके उसे मंदिर में दे दे, कम से कम ग्यारह दिन, नहीं तो सत्ताईस दिन तो ये जरूर करे, ठीक है। तीसरा, अगर काले रंग का कुत्ता आप घर पे पालें या काले रंग के कुत्ते को आप कुछ ना कुछ रोज खाने को दें तो इससे भी ये बुरापन बिल्कुल समाप्त होता है। और आप फाइनल उपाय, यहां पर हम चंद्र, सूर्य, मंगल इन सबको अच्छा करने का काम करेंगे। और वो काम क्या है, हर रोज बड़ के पेड़ पर दूध और पानी मिलाकर के चढ़ाना, बीच में दो दाने चीनी के डालना और बड़ के पेड़ पर चढ़ा के गीली मिट्टी का तिलक लगाना और अपने घर से बंद घड़िए, खोटे सिक्के, खराब इलेक्ट्रॉनिक सामान को निकालना। हाँ, ये प्रॉब्लम तब ज्यादा बढ़ सकती है अगर घर की छत के ऊपर कुछ बांस का कुछ बना दिया जाए या लकड़ी का कुछ, जैसे बरमूडा टाइप बना देते हैं बेटा, ये इस तरह की चीजें, अगर वो सब कुछ की हुई हो और वो लकड़ी को काली पड़ने लगे बरसात में भीग करके, तो ये तकलीफ बहुत बड़ी हो जाती है। तो इसलिए घर की छत के ऊपर लकड़ी का कुछ भी कंस्ट्रक्ट किया हुआ, कुछ भी बनाया हुआ, उसे वहां से जरूर हटा दे। उसके बाद ये समस्या अपने आप खत्म होगी।
गुरुदेव, एक और सवाल है जो मेरे मन में काफी देर से चल रहा है कि बड़े से बड़े खिलाड़ी आप ले लीजिए, उनकी हड्डी डिसलोकेट हो जाती है और कहते हैं ना prevention is better than cure.
बिल्कुल
तो क्या कुंडली को देख के बताया जा सकता है कि इनकी कुंडली में ऐसे योग हैं कि इनकी हड्डियां जो है वो डिसलोकेट होंगी?
बिल्कुल बेटा।
ये केतु जब भी खराब होता है और भले ही उसका संबंध खराब होकर के अपने ही अच्छे ग्रह के साथ यानी कि बृहस्पति के साथ हो जाए या अच्छे घर में शुक्र के साथ में भी हो जाए, लेकिन अगर वो इसकी पहचान कैसे होगी कि वाकई में हमें ये प्रॉब्लम आ सकती है। जिनके घरों में तीन भाई हो या तीन से ज्यादा हो तो वहां पर केतु बड़ा प्रबल होता है। दूसरी बात, जिनके घरों में सांस की तकलीफ किसी को घर में रही हो, टी बी या पैरालाइज किसी को रहा हो, तो उसको समय लेना चाहिए कि किसी को भी घर के अंदर ये स्लिप डिस्क की दिक्कत आ सकती है। और खास करके अगर कोई वाकई में खिलाड़ी बन रहा है, बहुत डेडिकेशन से बहुत मेहनत करके वो एक मुकाम तक पहुंचना चाहता है, तो उसके चांसेस वाकई में सबसे ज्यादा बन जाते हैं। तीसरा, अगर किसी का घर कोई ऐसा रहा हो जो कि रोड के लेवल से नीचे चला गया हो, तो वहां पर यह समस्या बनना बड़ी आम सी बात हो जाती है। और चौथा, जिनके बुजुर्गों ने कुत्तों को मारा हो और सांपों को बहुत मारा हो, और अगर घर पे ये बात हुई है और आपको पता है, तो समझ लीजिए आने वाली पीढ़ी के अंदर किसी ना किसी को ये स्लिप डिस्क की दिक्कत आने वाली है, नहीं तो टांग वगैरह टूटना, हड्डी के अंदर दर्द होना, ये बात आम होने वाली है। ये मैंने आपको वो सिम्टम्स बताए हैं जिन लोगों को ये चीजें आम हो जाती है। ठीक है, तो जो भी लोगों को ये प्रॉब्लम हो चुकी हो उनको सबसे पहले एक बात चाहिए कि अपने घर के जो बेटे हैं उनके कानों के अंदर सोना जरूर डालें। दूसरा, इन लोगों को हमेशा अपने बुजुर्गों के, मंदिर के पंडितों के, अपने जो उनके शिक्षक हैं या उनके टीचर हैं या अपने रिश्तेदारी में जो उनसे बड़े हैं, हमेशा पूरा झुक के पांव तक हाथ लगा करके उनका आशीर्वाद लेना है। अगर ये अपने जीवन में बना लेते हैं तो जिंदगी में कभी स्लिप डिस्क की दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर ये आदत नहीं डाली, उसके विपरीत अगर अपने अंदर घमंड ज्यादा घर कर गया तो ये बहुत बड़ी समस्या बन जाएगी, क्योंकि घमंडी इंसान को सबसे ज्यादा हड्डियों के दर्द होने का सबसे ज्यादा डर रहता है। फिर केसर का तिलक हर रोज नाभि जुबान माथे पर लगाना, सोने की चेन गले के अंदर धारण करके रखना या पीले रंग का धा, धागा धारण करना, और केले और कंबल का दान, यानी कि भले ही आप हर महीने एक काला सफेद कंबल लेकर सर से सात बार उतार के उसे मंदिर में देते रहे और हर साल तैंतालीस दिन तीन केले मंदिर के अंदर दें। अगर आप इन चीजों को अपना के चलते हैं जिनको मैंने पहले सिम्टम्स बताया, तो ऐसे में अगर तकलीफ आई भी तो वो शायद एक दो पांच सात दिन की होगी, इससे ज्यादा की नहीं होगी। लेकिन अगर इस चीज को नहीं करा तो जिसको भी ये दिक्कत आएगी बड़े लंबे समय तक खींच सकती है।
अगर आप हमारे शो से जुड़ना चाहते हैं या गुरुदेव से सवाल पूछना चाहते हैं, अगर आपकी कोई परेशानी है तो इसका तरीका बहुत ही आसान है। स्क्रीन पे फ्लैश हो रहे नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं और गुरुदेव से सीधा संपर्क कर सकते हैं। या तो आप हमें अपनी परेशानी मेल भी कर सकते हैं W W W dot Gurumantra at the rate I T V network dot com पर और अपने परेशानी के साथ अपनी डिटेल्स और अपना नंबर लिखना मत भूलिएगा। हमारी टीम आपसे खुद संपर्क करेगी और आपको हमारे शो पर कॉलर बनने का भी मौका मिलेगा। तो चलिए अब समय हो गया अगला कॉलर लेने का। हमारे साथ अजय जुड़ गए हैं औरंगाबाद बिहार से। अजय, से पहले आप गुरुदेव से अपना सवाल करें, आप अपने जन्म का समय, तिथि और स्थान बता दीजिए।
जी, मेरे लड़के के बारे में पूछना था सर कि मेरे लड़के का जन्म हुआ है उन्नीस सौ दो फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे,
हम्म हम्म कितनी फरवरी?
दो फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे और जन्म स्थान है धनबाद और जन्म का समय है दस बजकर के उनचालीस मिनट सुबह में।
ठीक है
और मैं पूछना चाहता हूँ कि बच्चा बड़ी चिड़चिड़ाता है, पढ़ने में इसका मन नहीं लगता है, तो क्या करे कि मैंने आगे पढ़ाई नहीं करे। इंटर पास कर गया है, ऐसे ग्रेजुएशन में नाम लिखाना है।
बेटा, इसकी जन्म कुंडली के अंदर दो दो योग बहुत खराब हैं। सबसे पहले सूर्य नीच का दसवें घर के अंदर बैठा हुआ, कहते हैं पहले पढ़ाई के लिए सिफारिशें और बाद में काम के लिए सिफारिशें, और बच्चे का गुस्सा इरिटेशन ऐसा रहेगा कि कहीं पे भी नहीं टिक पाएगा। इस योग का इलाज करना बहुत जरूरी है। और दूसरा, इसका मंगल बद होकर के जिसका भी लाभ स्थान के अंदर बैठ जाए बेटा, वो इंसान की कमाई के अंदर सदा ही मुसीबतें पड़ी रहती हैं और वो इंसान सही ढंग से कभी कमाई नहीं कर पाता जब तक कि इस मंगल बद का इलाज ना कर दिया जाए। तो ये दो प्रॉब्लमें होने के कारण इस बच्चे की तरफ से तुम्हें ये तकलीफों का योग बना हुआ है। जब तक ये नहीं होगा तब तक बेटा तक खराबी के योग है। इसके लिए तुम्हें करना क्या है, सबसे पहले इस बच्चे को कभी भी काले और नीले रंग के कपड़े नहीं पहनने देने। ये जब जब भी काले और नीले रंग के कपड़े पहनेगा इसका स्वभाव भी खराब होगा, इसकी सहन शक्ति भी खराब होगी और ये कुछ भी ढंग से नहीं कर पाएगा। तो दूसरा, तैंतालीस दिन लगातार तांबे का पैसा लेकर के उसको जल प्रवाह करना है। अब यहां मंगल को भी ठीक करना है, उसके लिए चांदी के बर्तन में शहद भर के सबसे पहले अपने घर की नींव में दबा दो और उसके बाद में तैंतालीस दिन लगातार चांदी का चकोर टुकड़ा नीम के पेड़ की जड़ में दबाना, यह करना बहुत जरूरी है। जब ये दोनों उपाय हो जाएंगे बेटा, उसके बाद में इसकी कंसंट्रेशन भी डेवलप होगी, इसमें धैर्य भी पैदा होगा और ये बिल्कुल आराम से सोच के भी चलेगा और स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। अब एक उपाय तो परमानेंटली करना ही पड़ेगा और वो क्या है, हर मंगलवार को हनुमान जी को सिंदूर का चोला चढ़ाना। सिंदूर का चोला कैसे चढ़ता है ये बेटा तुम्हारे पंडित जी ही तुम्हें बता देंगे। उसके अंदर चमेली का तेल और साथ में सिंदूर होता है और साथ में आप चाहे तो चांदी का वर्क भी चढ़ा सकते हैं। तो बेटा ये उपाय जब होंगे इस बच्चे की तरफ से सब कुछ अपने आप अच्छा होने लगेगा। और कभी कभार एक किलो जौ दूध के साथ धोके जल प्रवाह इसके पास से करवाते रहो, तो ये इनको होने के बाद में इसकी पढ़ाई भी अच्छी रहेगी, स्वास्थ्य भी अच्छा रहेगा, व्यवहार अच्छा रहेगा और बच्चा जिंदगी में वाकई काबिल बनेगा।
तो चलिए, वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, पर ब्रेक पे जाने से पहले आपको बता देते हैं GD वशिष्ट की मुहिम के बारे में। आप पढ़े लिखे बेरोजगार हैं, हाउसवाइफ हैं या रिटायर्ड हैं, तो आप एस्ट्रो आर्मी से जुड़ सकते हैं और घर बैठे ही लाखों रुपए कमा सकते हैं। आपको बस रजिस्ट्रेशन कराना होगा ऑनलाइन, जिसके लिए आप W W W dot astro army dot com पे जा सकते हैं और खुद को रजिस्टर करा सकते हैं और अपना भविष्य भी बेहतर बना सकते हैं। इसके बाद आप सभी का स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं स्लिप डिस्क की। गुरुदेव, ब्रेक के बाद पहला सवाल है, इससे पहले तुला, वृश्चिक और धनु राशि वालों का आज का दिन का हाल कैसा होगा ये बता दीजिए।
तुला राशि, तुला राशि वालों का दिन भी कुछ मिला जुला सा है। बेवजह के विवाद परेशानी उत्पन्न कर सकते हैं। वैसे मित्र आपकी कठिन परिस्थितियों में आज सहायता जरूर करेंगे और परिवार का सुख भी अच्छा प्राप्त होगा। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ खास अच्छा नहीं है। आज परिवार का सुख तो अच्छा मिलेगा और आपके यहाँ कोई मांगलिक आयोजन भी हो सकता है, परंतु भाई बंधुओं से अनबन हो सकती है। मन में नकारात्मक विचार आ सकते हैं। कामकाज में आशानुरूप सफलता वो दिखाई नहीं पड़ रही और क्रोध पर नियंत्रण बना के रखें। धनु राशि, धनु राशि वालों के लिए भी कुछ खास दिन नहीं है। आज धन का दुरुपयोग परेशानी का कारण बन सकता है और स्वास्थ्य में भी किसी न किसी को परिवार में कोई दिक्कत हो सकती है या खाम खाई का परिवार वालों के साथ कोई विवाद उत्पन्न हो सकता है। कामकाज में मिला जुला सा असर रहेगा।
गुरुदेव, कुछ ही दिनों पहले ऐसा हुआ कि मेरी जो मदर है वो जा रही थी, ट्रेन में उनका पैर आ गया, पैर में प्लास्टर चढ़ गया और उसके कुछ ही दिनों बाद जब वो ठीक हुई तो उनका एक्सीडेंट हो गया, उनके हाथ में प्लास्टर चढ़ गया। तो ऐसा लग रहा था कि परिवार पे मुसीबतों की बाढ़ आ गई हो जिस तरीके से।
बिल्कुल।
तो ऐसे लोगों की जो कुंडली होती है उसमें क्या योग होते हैं, क्या लक्षण होते हैं?
बेटा, ये होती है राहु की खराबी। राहु जब भी जन्म कुंडली के अंदर किसी का बहुत ज्यादा खराब हो गया तो वो बार बार एक्सीडेंटली प्रॉब्लम करवाता है और बार बार चोट लगवाता है और एक मुसीबत के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी करवाता है। और इसके अंदर इतना ही नहीं, एक और प्रॉब्लम, इंसान के अच्छे खासे चलते काम के अंदर भी खर्चे इतने ज्यादा बढ़ जाते हैं कि धन की कमी होने लगती है। घर के अंदर किसी न किसी को जिद की आदत होने लगती है और वो अपनी जिद के अंदर जबरदस्ती बात मनवाने के ऊपर तुलता है और जिसके अंदर हालात ऐसे बनते हैं कि जिसमें संस्कारों की एक तरह की कमी झलकती है और मनमर्जी ज्यादा झलकती है। ये वाली प्रॉब्लम ये वाले सिम्टम्स के साथ में आती है और इसे बोलते हैं राहु की खराबी। और ये राहु की खराबी बढ़ती कहां है? ये राहु की खराबी वहीं पे ज्यादा बढ़ती है जहां पर घरों के बाथरूम बिल्कुल गंदे हो, नालियां जाम होने लगे या बरसात के अंदर पानी वगैरह ज्यादा खड़ा होने लगे और घर की छत के ऊपर जहां क्रैक्स आने लगे, समझ गए, तो समझ लो राहुदेव आ गए।
अगर आपने फॉरेन करेंसी कॉइन रखे हुए हैं या पहले की करेंसी के कॉइन कोई ऐसे रखे हुए हैं जो आज की डेट में चलती नहीं है, तो उन कॉइन्स को उठा करके सबसे पहले अपने घर से निकालो। उसके बाद में बेटा हर रोज कुत्ते और कौवों की सेवा करना बहुत जरूरी है। नीले और हरे रंग से सख्त परहेज बनाना बहुत जरूरी है। और साथ ही राहु देव के लिए यहां पर तैंतालीस दिन लगातार आठ खोटे सिक्के लेकर के उनको जल प्रवाह कर दो, नहीं तो जौ महीने में एक बार एक किलो लेकर के चार किलो दूध के साथ धोकर के उनको भी जल प्रवाह करते रहेंगे तो राहु देव बिल्कुल काबू में आकर के बाद में ये एक्सीडेंट वगैरह की प्रॉब्लम को बिल्कुल छोड़ दे।
तो चलिए अब समय है महिलाओं से संबंधित एक सवाल पूछने का।
हम्म
गुरुदेव, महिलाओं को सबसे ज्यादा स्लिप डिस्क होता है क्योंकि महिलाएं दूसरों के लिए इतना करती हैं, उनके पास खुद के लिए समय ही नहीं रहता और अक्सर वो जानते भी नहीं है क्या करे, डॉक्टर के पास जाती है, स्लिप डिस्क का कोई इलाज नहीं है।
हम्म हम्म बिल्कुल
तो महिलाएं क्या कुछ कर सकती है, क्या उपाय है?
बेटा, तुमने देखा होगा कि जैसे ही औरत की शादी होती है उसके बाद में हमारे यहाँ पर एक विधान था और संस्कार थे कि पांव के अंदर बिछुए पहनाए जाते थे और अंगूठे तक में भी बिछुआ बड़े वाला पहनाया जाता था और औरत के लिए पाजेब बहुत जरूरी मानी जाती थी। ठीक है, ये सही मायने में बेटा है तो संस्कार, और आज की डेट में इसे बेकार भी मानते हैं, लेकिन ये सही मायने में एक साइंस थी क्योंकि उनको पता था कि औरत के घर में सबसे ज्यादा काम होता है, बार बार झुकना, बार बार काम करना, कहीं ऊंची चीज से कोई काम करना, और ये सारी जो खलजगन है ये औरत को ज्यादा पड़ा रहता है। और इसीलिए औरत के लिए खास तौर पे एक संस्कार तैयार किए गए थे कि ये चीज तो फॉलो करनी ही करनी है। और जो जो भी औरत अपने पांव के अंदर बिछुए पहनने छोड़ देगी, पांव के अंगूठे में बिछुआ पहनना छोड़ देगी और पायल नहीं पहनेगी, बेटा उनको सबसे ज्यादा ये तकलीफ आने का योग है। और आप इससे समझ गए होंगे कि यही एक उपाय है। ठीक है, दूसरी बात बेटा, अगर इसके साथ में औरत हर रोज गाय, कुत्ते और कौवे की सेवा करती है, उनको कुछ ना कुछ खाने को देती है, और जब भी खास तौर पे कोई बुजुर्ग फकीर या कोई बुजुर्ग भिखारी घर पे आता है, उसको खाने के साथ में कुछ ना कुछ थोड़ा बहुत मीठा भी अगर वो देके भेजे, तो बेटा ये बुरी एनर्जी अपने आप अपने पास से दूर जाती रहती है। और ऐसा इंसान जितना दूसरों की सेवा करके दुआएं लेगा, बेटा ये तकलीफें उतनी ही जीवन के अंदर दूर रहेंगी। तो औरतों के ही ये सारे काम हैं जो मैंने बताए हैं, यानी कि दूसरों को खुश करके उनकी दुआएं लेना, आए हुए किसी गरीब को भूखा ना जाने देना, उसे मीठा जरूर देना, गाय कुत्ते कौवे की सेवा करना और पांव के अंदर बिछुए वगैरह डाल के रखना और पायल डाल के रखना। आप देखिए जिनको भी आज की डेट में भी ज्यादा तकलीफ है अपने कमर और पांव की, वो औरतें ये काम करके देखें और उसके बाद देखें कि पहले भी दवाई खाती थी तब कितना आराम था और अब कितना आना शुरू हुआ।
बातचीत का सिलसिला जारी रखेंगे, पर उससे पहले मकर, कुंभ और मीन राशि वालों का आज का दिन कैसा जाने वाला है ये जान लेते हैं।
मकर राशि। मकर राशि वालों के लिए कामकाज में तो अच्छा दिन है, उसमें लाभ के हालात भी नजर आ रहे हैं, परंतु खर्चे अधिक होंगे। पढ़ने लिखने वालों को शिक्षा प्रतियोगिता के क्षेत्र में मन नहीं लगेगा और स्वास्थ्य में उतार चढ़ाव की स्थिति बन सकती है। कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों के लिए भी कोई खास दिन नहीं है। आज आपको यात्राओं के अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं और ये भी हो सकता है कि कुछ दिनों के लिए आप घर परिवार से कहीं दूर आपको जाना पड़े। परिश्रम के अनुसार फल की प्राप्ति नहीं होगी और नजले जुकाम से संबंधित विकार उत्पन्न हो सकते हैं। स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रख के चलें। मीन राशि। मीन राशि वालों का भी दिन मिला जुला सा है। आज घर में बड़े लोगों का आदर सत्कार करेंगे। किसी मांगलिक कार्य में भी आप शामिल हो सकते हैं, परंतु मित्रों से अनबन होकर के मानसिक तनाव उत्पन्न हो सकता है, इसीलिए क्रोध पर अपने नियंत्रण बना करके रखें।
गुरुदेव, आपने कई सारे उपाय बताए हमारे दर्शकों को, पर क्या इसका एक परमानेंट इलाज है कि हमें इतने सारे उपाय करने की जरूरत ही ना पड़े?
हाँ बेटा, इसका परमानेंट इलाज भी है। इसका परमानेंट इलाज भी कहते हैं, लाल किताब में कहा जाता है कि जो भी तुम्हारी जन्म कुंडली के अंदर ग्रह खराब हो, अगर उसके संबंधी, यानी कि जैसे शनि के लिए चाचा देखे जाते हैं, बृहस्पति के लिए दादा दादी देखे जाते हैं, शुक्र के लिए जीवन साथी देखा जाता है, मंगल के लिए भाई देखे जाते हैं, इसी प्रकार से कुत्ते के लिए दोता, भांजा, जीजा, साला ये देखे जाते हैं। और साथ में इनके जो जानवर देखे जाते हैं वो होते हैं कुत्ता और गधा, ये चीज। अब नेचुरली बात है कि गधे को तो कोई कुछ नहीं खिलाने जाएगा, लेकिन कुत्ता अगर घर पे आप पालते हो तो ये इस चीज का परमानेंट सोल्यूशन बनता है। यानी कि रोज कुत्ते की सेवा होना, उसको खिलाना, उसकी एनर्जी घर के अंदर विकसित होते रहना, कुत्ते के शरीर से जो स्मेल आती है वो सही मायने में केतु को बहुत अच्छा और प्रबल करती है। उसकी जो ऊर्जा घर के अंदर घूम रही होती है वो आपकी वाकई में कमर पांव के हिस्से को पूरी तरह से अच्छा रखने के लिए वो ऊर्जा बहुत ही ज्यादा काम आती है। क्योंकि कुत्ते के आप देखें कि उसकी हड्डी हमेशा बड़ी मजबूत और अच्छी होती है और वही ऊर्जा निकलती है जो हमें भी मिलती है और उससे वो अच्छा रहता है। तो इसका परमानेंट सोल्यूशन है बेटा कि घर में कुत्ता पालना और साथ ही भांजा, दोता, जीजा और साला, ये संबंधी अगर आपके साथ है और उनके साथ में आप हमेशा बना के रखते हैं, उनके दुख सुख में काम आते हैं, उनके साथ में बहुत अच्छा वाद व्यवहार है, तो बेटा ऐसे में कभी भी ये समस्याएं नहीं आएंगी। और तीसरा है अपने घमंड को छोड़ना।
इससे पहले आगे बढ़े, हमारे साथ मोनिका अंबाला से जुड़ गई हैं। मोनिका, अपना प्रश्न पूछने से पहले जन्म का समय, तिथि और स्थान बता दीजिए।
गुरुजी मुझे अपनी बच्ची के बारे में पूछना है। उसकी डेट ऑफ बर्थ है इकतीस जुलाई दो हज़ार एक, आठ बजकर अड़तालीस मिनट सुबह के।
हाँ हाँ, कहाँ का जन्म है बेटा?
गुरुजी अम्बाला सिटी का।
मोनिका, क्या प्रश्न है आपका, क्या पूछना चाहती हैं आप गुरुदेव से?
गुरुजी मेरी बच्ची आई I T के लिए प्रिपेयर कर रही है, बहुत मेहनत कर रही है। मैं चाहती हूँ कि इसका आई I T में सिलेक्शन हो जाए। और सर इसको थोड़ी सी गायनी दिक्कत भी चल रही है गुरुजी।
है बेटा, इसके पापा का क्या हाल है?
गुरुजी उनको घुटनों की बहुत दिक्कत है और उनके हिप्स और जॉइंट्स वगैरह के डॉक्टरों ने उनको हिप्स और घुटनों के रिप्लेसमेंट के लिए बताया हुआ है।
क्या वो शराब पीते थे पहले?
और गुरुजी जिस टाइम हमारी शादी हुई थी तो वो थोड़ी बहुत कभी कभार किसी शादी वगैरह में गए वहां पर लिया करते थे, लेकिन अब बिल्कुल भी टच नहीं करते।
बेटा इस बच्चे की जन्म कुंडली के अंदर मैं जो देख रहा हूं, इसकी मेहनत बहुत है, काबिल भी है, डेडिकेशन बड़ी गजब की है, जो ये सोचेगी ठानेगी करने की पूरी कोशिश करेगी, लेकिन इसकी कुंडली के अंदर शुक्र बृहस्पति राहु का मेल और दूसरी तरफ चंद्र केतु का मेल, ये करता क्या है? बृहस्पति राहु और शुक्र आपस में मिल जाए तो बच्चा जो लिखाई पढ़ाई करे, जो भी कुछ सीखे, उसके अकॉर्डिंग पूरा लाभ नहीं मिलता। और ये बैठा क्योंकि पिता के घर में है तो पिता के लिए तो सारे हालात खराब कर देता है ना, और पति पत्नी वाले सुख भी खराब कर देता है पिता के। फिर ऊपर से चंद्र केतु का मेल, ये रुपया पैसा, प्रॉपर्टी, मन की शांति, घर के अंदर की सुख शांति, इसको खराब कर गया। क्योंकि शुक्र राहु का मेल आ गया तो इसको सिस की दिक्कत भी आ रही है। ऊपर से मंगल की दृष्टि शनि के ऊपर, यानी कि मंगल बद, और जिसका मंगल बद हो जाता है बेटा उसके घर में बीमारी, कलेश और पैसे की कमी ही रहती है। इन तीनों योगों का जब तक इलाज नहीं होगा बेटा तब तक जीवन के अंदर सक्सेस के वाकई में खराब है। और जब तक इन तीनों योगों का इलाज नहीं होता तब तक इसके पिता का भी ठीक हो पाना लगभग संभव सा नहीं नजर आता। तो ये उपाय क्या है? सबसे पहले तैंतालीस दिन लगातार दूध में मक्खन डाल करके उसको मंदिर के अंदर दो। एक किलो जौ को दूध के साथ धो करके उसको लाल कपड़े में लपेट के घर के अंधेरे कमरे में वजन के नीचे दबाओ। तीसरा, चांदी के एक बर्तन के अंदर शहद भर के घर की नींव के अंदर दबा दो और एक चांदी के बर्तन में शहद भर के बेटा जहां इसके पिता आ, सोते हैं उस बिस्तर के आसपास में जरूर रखो। अब तीसरा, केतु को यहां ठीक करना बहुत जरूरी है और इसके दान बहुत जरूरी है। इसके लिए सिंपल तौर पे तुम कर दो, तैंतालीस दिन लगातार पचास ग्राम काले तिल, पचास ग्राम सफेद तिल लेकर के बेटा तैंतालीस दिन पहले दान दे दो और उसके बाद में हर मंगलवार को ये काले सफेद तिल दान देती जाओ लगभग एक साल तक।
और मंगल के लिए हर मंगलवार आठ गुड़ की रोटी तंदूर में लगवा के कुत्ते और कौवों को डालो और चांदी ज्यादा से ज्यादा धारण करो। बेटा जब तक ये सारे उपाय नहीं होते तब तक की मुसीबत है, और जहां ये उपाय हो गए इस बच्ची का स्वास्थ्य भी अच्छा, जो ये करना चाहती है I T में वाकई में ये बहुत काबिल बच्चा है और ये बहुत अच्छा निकलेगा। इसके बाद इसके पिता भी ठीक होंगे और तुम्हारे घर के फाइनेंशियली हालात बहुत अच्छे होंगे। तो ये उपाय कर बेटा, ताकि परमात्मा तेरे घर में वाकई में खुशियां भेज सके।
गुरुदेव, शो तो खत्म होने वाला है, पर मैं आपसे विनती करूंगी कि शो खत्म होने से पहले आप हमें खास गुरु मंत्र दे दीजिए।
बेटा आज का गुरु मंत्र यही मैं कहूंगा कि अगर सारी समस्याओं से बच के रहना है तो बेटा सारी रिश्तेदारी, जितने भी हमारे खास रिश्ते होते हैं, माँ बाप भाई बहन जीजा साला, चाहे कोई भी बहनोई हो हमारे, यानी कि जो भी पास के रिश्तेदार हैं, उन सबके साथ बहुत अच्छी बना करके रखो। कभी भी क्लैशेस मत आने दो, ईगो प्रॉब्लम मत आने दो। किसी की बात अगर बुरी लगी भी है तो उसके साथ बैठ करके बिल्कुल उसी वक्त उसको क्लियर कर लो, क्योंकि ये रिश्तेदार नहीं है बेटा, ये हमारे आसपास घूम रहे ग्रह ही है। समझ गए? सूर्य पिता हो गए, बृहस्पति दादा हो गए, चंद्रमा माँ नानी दादी हो गई बेटा, शुक्र जीवन साथी हो गया, शनि चाचा हो गए बेटा, बुध बहन बुआ बेटी हो गई, समझ गए, और केतु साला दोता बहनोई वगैरह ये सारे हो गए। और इसमें से जो भी रिश्ता तुम्हारा खराब होगा, जिसके साथ भी लड़ाई होगी, समझ लो वो ग्रह खराब हो गया, और जो ग्रह खराब हो गया उससे सुख से संबंधित, यानी कि उन ग्रह जो वो हमें सुख दे सकता है उससे संबंधित हमारे जीवन में अपने आप ही दुख आ जाएंगे। तो इसीलिए मेरी आप सबको सलाह यही है कि अगर आप अपने सारे ग्रहों को अच्छा रखते हैं तो सारे सुख मिलेंगे और शरीर के दुख भी उन्हीं के साथ जुड़े हैं और शरीर के दुख भी अपने आप ही दूर होंगे। और खास तौर पे मैं जोड़ूंगा कि वो बुजुर्ग महिलाएं जो अपने ही पुत्रों के लिए नेगेटिव सोच करके खाम खाई के क्लेश घर में डाल लेती हैं, बेटा अगर वो इस चीज को त्यागेंगी तो उनके भी कमर पांव के दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो इस चीज को अपनाएं, इस गुरु मंत्र को अपनाएं और सदा खुशहाल जिंदगी पाएं। दाता सुख।
आज का शो देखने के बाद आपको स्लिप डिस्क या हड्डियों के खिसकने की समस्या से नहीं जूझना होगा। बस आप गुरुदेव के बताए लक्षणों को याद रखें और उपाय करते रहें। गुरुदेव, दर्शकों को लाभ देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
माता रानी सबको सुखी रखे, खुशियां बख्शे।
आप लोगों से विदा लेने का समय आ गया है, लेकिन कल हम आपके सामने एक बार फिर से हाजिर हो जाएंगे एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार।